Hello everyone and welcome back to my channel, मेरा नाम है जतन और आज इस वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कैसे आप free download कर सकते हो unlimited stock footages Premiere Pro के अंदर अब आप सोच रहे होगे कि ये क्या Premiere Pro के अंदर कोई website बताऊंगा मैं तो नहीं मैं आपको एक plugin के बारे में बताने वाला हूँ एक extension के बारे में बताने वाला हूँ जिसको आप install करोगे जो की absolutely free है और उसको install करने के बाद आप access कर सकते हो unlimited stock footages को अब एक काम करते हैं सीधा चलते हैं computer screen पे मुझे पता है आपको बहुत जादा curiosity हो रही है तो देखते हैं exactly ये हम कैसे करेंगे and download footages कैसे करेंगे alright guys तो सबसे पहले आपको आना है easy edit pro की official website पे link आपको description में मिल जाएगा then उसके बाद यहां से आप viewer पे click करोगे so ये page open होगा and यहां से आपको जो इसका application है वो करना है download mac and windows दोनों के लिए available है मैं windows यूज़ कर रहा हूँ so मैं windows पे click करूँगा and यहां पे download start हो जाएगा setup download हो चुका है इसको करते है open so यहां पे हमारे सामने एक folder आता है इसको हम करेंगे open and इसको हम करेंगे install setup install हो चुका है फिनिशपर करते है click and यहां पे यह application जो है वो run हो जाएगी तो यहाँ पर application install हो चुकी है अब हमें install करना है extension को तो आप देख सकते हो यहाँ पर अभी option आ रहा है मेरे पास uninstall का because मैंने already install किया हुआ है आप जब इस application को first time open करोगे यहाँ पर आपके पास option आएगा install का आपको install कर लेना है simple सी चीज है और इस time पर आपका internet connected होना चाहिए इसको कर देते हैं close and अब open करते हैं Premiere Pro आल राइट गाइस तो Premiere Pro open हो चुका है अब हमें जाना है Windows पर then extension and यहाँ पर easy edit viewer आ जाएगा इसको करते हैं open अब आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास एक pack है जिसको मैं already purchase कर चुका हूँ बट अगर आपके पास यह pack नहीं है कोई tension की बात नहीं है आपको सिरफ और सिरफ क्लिक करना है assets वाले icon पर and now you can see यहाँ पर एक और window हमारे पास आ चुकी है यहाँ पर आप देख सकते हो आप GIFs डाउनलोड कर सकते हो किती सारी GIFs आपके सामने आ रही है then यहाँ से अगर आप drop down इसको करते हो then यहाँ से आप images search कर सकते हो यह stock footages है stock images है आप इसको use कर सकते हो then उसके बाद videos भी यहाँ पर आप चेक कर सकते हो then अगर आपको particular किसी segment की यहाँ पर किसी category की आपको video चाही है and अब देखते है हमारे सामने music से related stock footage यहाँ पर हमारे पास आ चुकी है so मैं कोई भी stock footage को use कर सकता हूँ आप देख सकते हो कितनी सारी stock footage है like अगर DJs के लिए चाहिए so यहाँ से आप इसको preview भी कर सकते हो इस पर play करते है तो जैसा कि आप देख सकते हो यह है footage यह footage है अब हमें इसको import करना है यहाँ पर click करेंगे आप उपर देख सकते हो after download क्या करेगा यह import to premiere pro यहाँ फिर यहाँ से आप change भी इसको कर सकते हो open आपके folder में open हो जाएगा नहीं मुझे directly import करनी है premiere pro में so just मैं इस पर import पर करूँगा click and make sure इस time पर internet से आप connected हो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास footage आ चुकी है यह रही footage इसी तरीके से मैं आपको और भी footage को download करके एक बड़ी दिखा देता हूँ ऐसा नहीं है सिरफ हम एक ही कर सकते हैं like music का अगर मैंने करा है so यहाँ पर end up एक चीज और है आप यहाँ पर format भी देख सकते हो यहाँ पर यह vertical format में है आपका जो instagram, reels यहाँ फिर आपका youtube shots के लिए so वहाँ पर भी आप इसको use कर सकते हो and यह जो हमने अभी use करी है इस पर अगर हम i button पर क्लिक करते हैं so यहाँ पर आप इसका resolution भी देख सकते हो यह है 1920 by 1080 that means full HD so यहाँ पर एक दूसरी कोई clip add कर लेते हैं like यह हम add करते हैं इसको देख लेते हैं क्या इसका resolution है again यहाँ पर आप देख सकते हो size 1920 by 1080 इसको करते हैं import and मैं 2-4 clip जल्दी से और भी import कर लेता हूँ like अगर मैं देखूं so इसको भी import कर लेते हैं and इसको भी हम import कर लेते हैं तो आपके सामने हैं यह सारी footage's हमारे पास आ चुकी है इसको कर देते हैं close scam हो चुका है इसका and यहाँ पर जो हमारे पास footage है वो एक यह है and उसके बाद यह है तो जैसा कि आप देख सकते हो यह सारी stock footage's आपके सामने है जिसको आप as a b-roll भी use कर सकते हो अपने videos में alright guys तो जैसा कि आपने देखा हम एक extension को जो कि absolutely free है उसको install करके unlimited footage's को stock footage's को download कर सकते हैं stock footage's as well as यहाँ पर आप images को भी download कर सकते हो and gif भी download कर सकते हो कुछ भी नहीं आपको single penny भी pay नहीं करनी है यह काफी interesting चीज लगी थी वैसे मैंने जो है वो pack को purchase कर रहा था बट जब मैंने उसको try किया अपने दूसरे window पे वहाँ पे कोई भी pack install नहीं था and वो work कर रहा था so मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी यह चीज शेर करनी चाहिए कोई भी website पे जाके download नहीं करना है उसके बाद Premiere Pro में import नहीं करना है इतना बड़ा long process जो है वो एकदम ही short हो गया है just click करना है and वो directly import हो जाएगी footage या फिर आपकी image Premiere Pro के अंदर वीडियो अच्छा लगा है so वीडियो कर देना like चैनल को कर देना subscribe अगर आपके मन में कोई doubts हैं या फिर कुछ queries हैं so comment section नीचे खुला है आप मेरे से पूछ सकते हो फिलाल आज के लिए ताही मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में